नमस्कार बच्चों, स्वागत है हिंदी साहित्य की कक्षा में। आज हम पढ़ेंगे पाठ फास्ट फूड की संस्कृति। जैसा कि आप जानते हैं बच्चों, जीवन में यदि हमें सुख प्राप्त करना है तो उसका साधन हमारा शरीर ही है। शरीर अच्छा हो, स्वस्थ हो, इसके लिए आयुर्वेद और अन्य प्राचीन ग्रंथों में स्वास्थ्यप्रद भोजन की महत्ता पर बल दिया गया है। हमें यह बात समझ लेना चाहिए कि हमारी शारीरिक और मानसिक परेशानियों की जड़ हमारी बदलती हुई भोजन शैली ही है। फास्ट फूड यानी फटाफट तैयार हो जाने वाला भोजन और उससे जुड़ी हुई परेशानियाँ क्या हैं, किस तरीके से ये फास्ट फूड प्रचलन में आया, वर्तमान में यह क्यों और कितना घातक है और इससे क्या-क्या समस्याएँ खड़ी हो सकती हैं। आइए अपने इस पाठ के अंतर्गत इस बात को समझने का प्रयास करते हैं। हमारे जीवन के लिए भोजन अति आवश्यक है, परंतु भोजन कैसा होना चाहिए इस बात पर हम अधिक विचार नहीं करते और यही कारण है कि हमारा खान पान दूषित हो जाता है। फास्ट फूड यानी फटाफटी आहार, जिसे मिनटों में तैयार करके परोसा जा सकता है। हम यहाँ जिस फास्ट फूड की बात कर रहे हैं उसमें रेस्टोरेंट या परचून की दुकानों में, पैकेटों में अथवा डिब्बों में मिलने वाले वे आहार शामिल हैं जिन्हें पहले से ही पकाकर और तपाई हुई खाद्य सामग्रियों से तैयार किया जाता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए पोषक आहारों का होना ज़रूरी है और यदि इनकी कमी हो तो यह शरीर के लिए नुकसानदेह भी हो सकता है। चिंता की बात यह है कि आजकल प्रचलित चलन में जो फास्ट फूड हैं उनमें अधिकांश में पोषक आहारों की कमी होती है। अगर हम देखें तो बढ़ते हुए बच्चों को रोज़ाना तकरीबन 1500 से 1800 कैलोरी की ज़रूरत होती है। सही शारीरिक विकास के लिए उनके आहार में कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन उचित अनुपात में होने चाहिए। बाज़ार में फास्ट फूड के नाम पर जो चीज़ें बड़ी सरलता से मिल जाती हैं उनमें कार्बोहाइड्रेट, वसा तो होती है लेकिन प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में नहीं रहता और इसमें पड़ने वाला कृत्रिम नमक भी स्वास्थ्य के लिए बेहद हानिकारक है। प्रोटीन की कमी के कारण बच्चों और किशोरों के शारीरिक विकास में बाधाएं आ सकती हैं।
आज भागती दौड़ती ज़िंदगी में लोगों के पास इतना वक्त नहीं रह गया कि वे सेहतमंद भोजन कर सकें और वे इधर उधर कुछ भी खाकर अपना काम चला लेते हैं। बड़े बड़े शहरों के अलावा छोटे शहरों में भी अब तेज़ी से फैलती फास्ट फ़ूड और फास्ट लाइफ संस्कृति हमारे अपनों को बीमारियों का शिकार बना रही है। हमारे देश की आधी से अधिक आबादी गरीबी और कुपोषण की मार को झेल रही है। फास्ट फ़ूड संस्कृति की वजह से मोटापा, मधुमेह, रक्तचाप और हृदय की बीमारियों का प्रकोप तेज़ी से बढ़ रहा है। फास्ट फ़ूड के प्रति बढ़ता हुआ लगाव लोगों की सेहत को चौपट कर रहा है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में बुरे कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ता ही जा रहा है और मधुमेह होने का खतरा बढ़ रहा है। लोगों में रोगों के प्रति लड़ने की शक्ति भी कम होती जा रही है। दुनिया के विभिन्न देशों के स्वास्थ्य संगठनों द्वारा चेतावनी दिए जाने के बावजूद आज भी फास्ट फ़ूड बनाने में संश्लेषित रसायनों, मिठास पैदा करने के लिए कृत्रिम रसायनों, कॉर्न सिरप और पेट्रो रसायनों का इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसा माना जाता है कि इस रसायन की सिर्फ़ एक मात, ग्राम मात्रा हमारे शरीर में पहुँच जाए तो हम गंभीर रोगों के लक्षणों से पीड़ित हो सकते हैं। फास्ट फ़ूड को बनाने में जिन सामग्रियों को इस्तेमाल किया जाता है, उनमें ऐसे रसायन मिलाए जाते हैं जो उनके स्वाद को बढ़ाकर बच्चों को अपने मकड़ जाल में फंसा लेते हैं। चिप्स हो या cookies, candy bar, muffins, fried fruits या अन्य कुछ, इन सभी का नाम लेते ही सभी बच्चों के मन में एक उत्सुकता सी जागृत हो जाती है और सभी इसे लेना चाहते हैं। पर क्या आप जानते हैं बच्चों, इनमें ऐसे हाइड्रोजनकृत तेल और ट्रांसफैट्स होते हैं जिनमें हमारे शरीर को उचित पोषक आहार देने की क्षमता नहीं होती। ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक हैं। कभी कभी फास्ट फ़ूड का सेवन करना नुकसानदायक नहीं होता, लेकिन हमें यह भी याद रखना चाहिए कि हमें इनका आदी नहीं होना चाहिए। यदि हम इनके आदी हो जाएँगे तो इसका बुरा असर हमारे शरीर पर दिखाई देगा। हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा तो हम किसी भी कार्य को बड़ी ही स्फूर्ति के साथ पूरा कर सकेंगे।
हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम और हमारा परिवार पूर्ण रूप से सुरक्षित और स्वस्थ रहे। इसके लिए हमें अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा। हमें अपने भोजन में ऐसी चीज़ों को शामिल करना होगा जो हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक हों। हमें यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि हमारा भोजन संतुलित हो और हम अपने लिए आवश्यक पोषक आहारों की समुचित मात्रा को ग्रहण करें। आइए देखते हैं पाठ में आए हुए कुछ कठिन शब्द। प्रचलन चलन में, अत्यावश्यक बहुत ज़रूरी, लाइफ यानी जीवन, बाधाएँ परेशानियाँ, अंश हिस्सा, तकरीबन लगभग। घर पर रहें, स्वस्थ और सुरक्षित रहें। धन्यवाद।